चलिए, हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया को और आगे ले जाते हैं। आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कल के सेशन के लिए हमारे क्या-क्या ट्रेड प्लान रहने वाले हैं और इसी के साथ कुछ प्राइस एक्शन के कॉन्सेप्ट जिसको हम लोगों ने कुछ ऐसे होंगे जो पहले सीख रखे हैं उनको रिपीट किया जाएगा और कुछ नए प्राइस एक्शन के कॉन्सेप्ट क्लोजिंग बेसिस पर और जैसा मार्केट ओपन होता है उस बेसिस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए, समझिए, सबसे पहला काम हमारा एज अ ट्रेडर क्या है, आज के प्राइस एक्शन और कल के प्राइस एक्शन को एक नज़रिए से देखना और कंपेयर करके इस निर्णय पे पहुंचना कि कल बाजार में क्या-क्या संभावना है और कौन से लेवल्स के बाद हमको कुछ ट्रेड प्लान एग्जीक्यूशन का मौका मिलेगा। तो पहला काम हमारा एज अ ट्रेडर बनता है कि आज की ओपनिंग टू क्लोज मोमेंटम पे एक नज़र रखी जाए। तो आज की ओपनिंग कैसी थी बताइए? आज की ओपनिंग जो थी वो ओपनिंग कल की क्लोजिंग के पास की ओपनिंग थी। बाजार ने शुरुआत कैसी की? थोड़ा सा नेगेटिव अप्रोच के साथ शुरुआत की, लेकिन कल की क्लोजिंग कैसी थी? कल की क्लोजिंग पॉजिटिव थी। तो जब पिछले दिन का क्लोजिंग पॉजिटिव हो और नेक्स्ट सेशन, जैसे आज का सेशन, आज का सेशन पिछले दिन के लिए क्या है? नेक्स्ट सेशन है। तो जब प्रीवियस सेशन का क्लोजिंग पॉजिटिव हो और करंट डे की ओपनिंग नेगेटिव हो तो हम लोग कभी भी शॉर्ट सेलिंग से शुरुआत नहीं करते। इस बात को हम लोगों ने कल भी डिस्कस किया था कि जब तक प्राइस अपना बावन तीन सौ का लेवल ब्रेक नहीं करते था तब तक हम लोग शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे। अगर ब्रेक कर दिया तो हमारे लिए टारगेट बहुत अच्छे होंगे जो कि बावन हज़ार सौ और बावन हज़ार तक प्राइस को लेकर आएंगे। ठीक है, तो उस मोमेंटम के लिए तो हम लोग थे, लेकिन प्राइस ने इन लेवल्स को अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक ही नहीं किया। प्राइस खुलकर नेगेटिव अप्रोच के साथ ट्रेड करने लगा, लेकिन कल की क्लोजिंग कैसी थी? पॉजिटिव। तो हम सिर्फ पॉजिटिव स्ट्रक्चर को मॉर्निंग में ट्रेड कर सकते हैं, किसी नेगेटिव स्ट्रक्चर को नहीं। इस बात को जरा सा मैं दोहरा कर दोबारा से आपको समझा देता हूं। देखिए, अगर पिछले दिन कोई प्राइस चढ़कर बंद हुआ और मॉर्निंग में गिरावट की शुरुआत कर दे तो वो ट्रैप किया जा रहा होगा। कभी भी शॉर्ट सेलिंग की कोशिश मत कीजिए, वेट कीजिए, प्राइस लौट कर कोई पॉजिटिव कंसोलिडेशन कर दे या डे हाई ब्रेक कर दे तो लॉन्ग की पोजीशंस ली जा सकती हैं, कोई शॉर्ट की पोजीशन नहीं बनेगी। बात क्लियर हुआ? अगर पिछले दिन का क्लोजिंग गिर कर हुआ है और प्राइस अपनी शुरुआत पॉजिटिव अप्रोच के साथ करे तो स्विंग हाई के पास से आपको कोई एक रिट्रेसमेंट दिखे, प्राइस वहां पर नेगेटिव कोई एक डोजी साइन बना दे या फिर इन्वर्टेड हैमर कैंडल बना दे तो शॉर्ट सेलिंग होगी। प्राइस में मॉर्निंग में कोई बाइंग नहीं हो सकती। कब बाइंग होती है बताइए? अगर पिछले दिन की क्लोजिंग नेगेटिव है तो मॉर्निंग में प्राइस को यहाँ पर एक से डेढ़ घंटे दो घंटे कंसोलिडेशन करना होगा और लास्ट स्विंग हाई फिर ब्रेक करना होगा ग्यारह साढ़े ग्यारह बारह बजे, तो हम उस पर बिलीव करेंगे। तो आज का बाजार कैसा था बताइए? प्राइस की कल की क्लोजिंग चढ़कर बंद हुआ बाजार, तो आज जब नेगेटिव शुरुआत किया ना तो हम लोग शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे। किसी भी सपोर्ट के पास से अगर प्राइस लौटने लगा, जैसे यहाँ पर ये डब्ल्यू फॉर्मेशन बना, तो यहाँ पर हम लॉन्ग करेंगे तो उसका हमको अपॉर्चुनिटी मिलेगा, शॉर्ट सेलिंग का कोई अपॉर्चुनिटी हमारे पास नहीं।
बात क्लियर हुई? इसी के साथ जब प्राइस ने हायर डायरेक्शन इंट्राडे में मोमेंटम मॉर्निंग के फ़र्स्ट आवर में ही कर दिया और प्रीवियस डे हाई ब्रेक कर दिए, तो प्राइस का दायित्व तो क्या बनता है? प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन जैसा मोमेंटम करना। पिछले ट्रेडिंग सेशन में कल आपने देखा हम लोगों ने एक बड़ी रैली हायर साइड की, एक बड़ा मोमेंटम हायर साइड कल हम लोग करके गए, ठीक है। अब इस बड़े मोमेंटम के बाद ये जो हायर साइड हम लोगों ने बड़ा मोमेंटम किया, कल क्या किया था? डे हाई ब्रेक किया। डे हाई ब्रेक करके आप देखिए 25 तारीख, ये कल का मोमेंटम है, प्राइस ने यहाँ से शुरुआत की, एक बड़ी रैली करके गए सर, ठीक है। तो इस बड़ी रैली के बाद आज भी जब डे हाई ब्रेक हुए तो हमको एक इंट्राडे में बड़ा मोमेंटम करना होगा ना, लेकिन प्राइस ने क्या किया, उसके बाद कंसोलिडेशन किया और कंसोलिडेशन के बाद प्राइस गिर कर बंद हुआ। तो कल की closing कैसी थी? पॉजिटिव। आज बाजार की शुरुआत कैसी थी? नेगेटिव। नेगेटिव शुरुआत के बाद प्राइस सपोर्ट लेवल से बाइंग उठाकर गया, क्योंकि कल खरीदारों ने खरीद कर बंद किया था और खरीदारों का खरीदारी का लेवल यही था। तो बायर्स जब दोबारा प्राइस को लेकर गए तो बायर्स को प्रीवियस डे हाई ब्रेक करने पर मोमेंटम कराना चाहिए, लेकिन वो मोमेंटम की कोशिश तो कर रहे थे, प्राइस में बाइंग तो कर रहे थे, लेकिन ये रेजिस्टेंस शिफ्टिंग हुआ है। जो कल के सेलर थे वो प्राइस को अपने प्राइस पे तो नहीं रोक पाए, उसके थोड़ा सा ऊपर जैसे ही प्राइस निकला तिरपन हजार के पास सेलर्स ने प्राइस को रोक लिया और वहाँ पर कंसोलिडेशन करते रहे और closing के टाइम पर बाजार को दोबारा गिराकर अपनी रेंज के अंदर क्लोज कराने की कोशिश की। यहाँ पर एक बात समझिए, प्राइस का एक कन्वर्जन का प्रोसेस होता है। जब भी प्राइस का हायर ट्रेंड खत्म हो रहा होगा ना, तो कभी भी चलता हुआ प्राइस डायरेक्ट ऐसे एक वन लाइनर में नहीं गिरता है। प्राइस का मोमेंटम कन्वर्ट होता है। कन्वर्ट होने के लिए एक स्ट्रांग प्राइस पहले वीक होने की शुरुआत करेगा, जिसको हम लोग प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने समझा स्ट्रेच का फॉर्मेशन। स्ट्रेच का फॉर्मेशन हम लोगों ने समझा ना, स्ट्रेच क्या होता है। स्ट्रेच का फॉर्मेशन जब से हम लोगों ने समझा तो मैंने आपको बताया कि निफ्टी में बड़ा मोमेंटम किस कारण से नहीं आ रहा है, स्ट्रेच के कारण से नहीं आ पा रहा है, और कोई कारण नहीं है, नहीं तो आ सकता है। तो प्राइस जब भी तेजी से मोमेंटम करता है तो स्ट्रेच के बाद कमजोर होगा, या फिर प्राइस में एक जगह कंसोलिडेशन के बाद एक धीमी धीमी गिरावट की शुरुआत होगी। तो प्रीवियस ट्रेंड से जब भी प्राइस कन्वर्ट करता है इस तरीके से आप देखिए, तो प्राइस में पहले एक कंसोलिडेशन, फिर स्ट्रेच बना, अब प्राइस में गिरावट की शुरुआत हुई। तो आज की closing कैसी है? कल की closing से बिल्कुल उलट। कल की closing पॉजिटिव थी, आज की closing नेगेटिव है। आज की closing कैसी है? नेगेटिव। यहाँ पर बस एक पॉइंट समझने लायक है, गौर कीजिएगा। चार्ट पर जो closing होती है उसके आसपास की closing ही बाजार की पाई जाती है एडजस्टमेंट प्राइस।
एडजस्टमेंट closing आज की क्या है अगर आप देखें तो बावन आठ सौ सत्तर है, और चार्ट की closing क्या है अगर आप देखें तो छः सौ चौरानवे है। तो ये इतना डिफरेंस क्यों है? यहाँ पर छः सौ चौरानवे सात सौ मान लीजिए और यहाँ पर आठ सौ सत्तर, तो ये एक सौ सत्तर पॉइंट का डिफरेंस बड़ा डिफरेंस है। तो मैं आपको बता दूं, ये एडजस्टमेंट प्राइस वही होता है जो बाजार का भाव सवा तीन के पास रहता है, थ्री फिफ्टीन पी एम, जो भी सवा तीन के आसपास प्राइस रहेगा। तो इस कैंडल का आप अगर भाई भाव देखें यहाँ पर तो आठ सौ चौहत्तर के हाई लगे हैं, तो वही इसकी closing है सर, आठ सौ सत्तर के आसपास, ठीक है। यहीं पर एक ट्विस्ट है, जब भी प्राइस की closing और एडजस्टमेंट प्राइस में जो चार्ट पे क्लोज हुआ वो और एडजस्टमेंट प्राइस जो है वो, उसमें एक मेजर डिफरेंस होता है। तो प्राइस में क्लियरेंस नहीं आ पाता है, जो closing हुआ है वो नेगेटिव है या पॉजिटिव। जैसे चार्ट पर आपको दिख रहा है नेगेटिव closing, एडजस्टमेंट प्राइस दिखा रहा है डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर, तो ये तो न्यूट्रल closing हुआ, ठीक है। तो इस पर बहुत ज़्यादा बिलीव नहीं किया जा सकता, बहुत ज़्यादा बिलीव इस closing पे नहीं किया जा सकता है। लेकिन यहीं पर अगर वेटेज की बात की जाए कि आप वरीयता किसको देंगे, तो एडजस्टमेंट प्राइस को वरीयता नहीं दी जाती है, चार्ट के प्राइस को वरीयता दी जाती है। चार्ट के प्राइस की closing को हम लोग रियल closing मानते हैं, ठीक है। अच्छा, चार्ट की closing क्या है? बावन सात सौ। अब ध्यान से सुनिए, अभी प्रीवियस यहां पर अगर आप गौर करें तो आज के दिन का मोमेंटम लगभग लगभग वैसा है जैसा 24 तारीख के प्राइस का था। आज की तारीख कितनी थी? 26। एक एक सेशन के डेटा को जो ट्रेडर याद रखेगा ना, पिछले तीन सेशन का अगर आपको डेटा याद है कि प्राइस ने कैसे ट्रेड किया, और अगर आप उसको कहीं लिख कर बैठ रहे हैं किसी डायरी में कि आज इंट्राडे में, जिसको हम लोग टेक्निकल में ट्रेडिंग जर्नल बोलते हैं, जो ट्रेडर्स अपना ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करते हैं उनका पाँच से छः महीने में ट्रेडिंग साइकोलॉजी ही चेंज हो जाता है। और जो ट्रेडर्स इसका मूल्य नहीं समझते उनके लिए कुछ कहना ही नहीं है सर। अब देखिए यहाँ पर देखिए चौबीस जून का प्राइजेशन, चौबीस जून का प्राइजेशन क्या था बताइए? प्राइस ने नेगेटिव ओपन किया, नेगेटिव शुरुआत की, फिर डे हाई ब्रेक करके मोमेंटम किया मॉर्निंग के 11 बजे तक, और फिर कंसोलिडेशन करके closing के समय चढ़कर बंद हुए। तो अगले दिन का मोमेंटम कैसा था? हायर साइड वाइल्ड मोमेंटम था। आज हम लोगों ने नेगेटिव ओपन किया, नेगेटिव शुरुआत की, फिर प्राइस ने चेंज होकर यहाँ पर अगर आप गौर करें तो डे हाई ब्रेक कर कर ग्यारह बजे के आसपास, यहाँ पर जब डे हाई ब्रेक हुए तो क्या टाइम हुआ था देखिए दस चालीस, आज भी ग्यारह बजे के आसपास मूवमेंट थोड़ा सा ऊपर किया, आज उस दिन भी अगला थोड़ा सा ऊपर मूवमेंट किया था, फिर कंसोलिडेशन किया था, यहाँ भी कंसोलिडेशन किया था। बस एक चीज़ का चेंजमेंट है, प्राइस ने चढ़कर बंद हुआ था, यहाँ पर प्राइस गिरकर बंद हुआ है। जब प्राइस चढ़कर बंद हुआ तो अगले दिन का मोमेंटम वाइल्ड हायर साइड था, बहुत तेजी से प्राइस ऊपर चलकर गया। आज प्राइस गिरकर बंद हुआ है, तो हो सकता है कि कल का प्राइस का मोमेंटम डाउन साइड एक वाइल्ड मोमेंटम हो, ठीक है। ये किस कैसे पता चल रहा है? ये सिर्फ पता चल रहा है प्राइस की रिलेटिविटी थ्योरी से। पिछले तीन दिन के प्राइजेशन को बायर सेलर जो अपने उंगलियों पर रखेंगे ना, उनके लिए बाजार को प्रेडिक्ट करना, ट्रेड करना और कल का एनालिसिस, जैसे अभी हम लोग क्या कर रहे हैं। कल जो जो लेवल्स ट्रेडेबल होंगे उनको हम लोग फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। एक निर्णय तक पहुंचेंगे, एक रिजल्ट तक कि शॉर्ट की पोजीशन पे ज़्यादा वरीयता देनी चाहिए या लॉन्ग की पोजीशन पर, ये हम लोग पहले से तय कर लेते हैं तो हमारे ट्रेड प्लान्स बहुत स्मूथ हो जाते हैं। ठीक है, तो तीन दिन का प्राइजेशन, ये देखिए चौबीस तारीख का है, ये कल का प्राइजेशन है, ये आज का प्राइजेशन है सर। ठीक है, तो तीन ट्रेडिंग सेशन आपके लिए तय हो गए। अब आपको पता रहेगा कि कल हमको क्या करना है। तो समझिए, प्राइस की क्लोजिंग नेगेटिव है तो कल की शुरुआत कैसी हो सकती है, नेगेटिव। मैंने आपको पहले ही बताया, जब कोई प्राइस वीक हो और वीक प्राइस में अभी हमको क्या चाहिए, शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी चाहिए कि बाजार गिर कर चलेगा तो हमको कोई शॉर्ट करने के लिए अच्छा भाव मिल जाए। तो बावन सात सौ का प्राइस अगर बावन पाँच सौ पर खुल जाए तो पहले ही नीचे खुला है तो सस्ता भाव हम बेचेंगे क्या नहीं। तो अगर गैप डाउन हो गया तो बिकवाली की संभावना खत्म हो जाएगी। तो क्या होगा, प्राइस की क्लोजिंग नेगेटिव है और प्राइस अगर गैप डाउन कर गया तो नेगेटिव क्लोजिंग से थोड़ी बहुत डिमांड उठेगी, डिमांड उठने की वजह से ओपनिंग पॉजिटिव हो जाएगी और क्लोजिंग नेगेटिव, तो प्राइस की रेंज एक चौपी रेंज हो जाएगी जिसको कंसोलिडेशन में इंट्राडे पूरा दिन कल का दिन कंसोलिडेशन में निकल जाएगा। बात क्लियर हुई। अगर यही प्राइस थोड़ा सा गैप अप करे, जैसे बावन आठ सौ सत्तर की क्लोजिंग दिख रही है, तिरपन हज़ार के आसपास खुल जाए या थोड़ा सा ऊपर खुले और पहली कैंडल रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो जाए और उस कैंडल के अगर लो ब्रेक होने लगे तो शुरुआत होगी एक डाउन साइड मूवमेंट की। ये जो आज का क्लोज प्राइस दिख रहा है बावन सात सौ, तो प्राइस अगर गैप अप करके आज की क्लोजिंग को जब भी भी ब्रेक करेगा इंट्राडे में, बावन सात सौ कभी भी ब्रेक हो जाए गैप अप करने के बाद, कॉस्ट की ओपनिंग के बाद नहीं, गैप डाउन के बाद नहीं, गैप अप करने के बाद अगर बावन सात सौ ब्रेक हो गया तो आप देखेंगे प्राइस में एक बड़ा डाउन साइड मोमेंटम की शुरुआत होगी। उस डाउन साइड मोमेंटम में हमको लेवल टू लेवल ट्रेड करना है, ध्यान रखिए, क्योंकि जब हम ऊपर चलकर आए हैं ना तो हर जगह सपोर्ट बनाते हुए आए हैं। जैसे यहाँ पर देखिए तो इक्यावन छः सौ के आसपास एक अच्छा सपोर्ट है, यहाँ पर देखिए बावन हज़ार के आसपास एक अच्छा सपोर्ट है। बावन हज़ार के बाद कोई अच्छा सपोर्ट नहीं है, सिर्फ बावन चार सौ पर आज की बाइंग उठी थी जो कि आज के डे लो। तो किसी भी previous day low previous day high एक रेजिस्टेंस होता है। जैसे यहाँ पर आज तिरपन हज़ार एक रेजिस्टेंस प्राइस है, ठीक है। अगर प्राइस गैप डाउन करता है तो जब तक तिरपन हज़ार ब्रेक नहीं करेगा तब तक लॉन्ग की पोजीशंस नहीं बनेंगी। अगर प्राइस गैप डाउन करने के बाद कभी भी तिरपन हज़ार को ब्रेक कर देगा ना तो हम लोग लॉन्ग की पोजीशन ट्रेड करेंगे। तो बाजार में अप ट्रेंड के लिए तिरपन हज़ार का ब्रेक होना जरूरी है। जब तिरपन हज़ार ब्रेक होगा तो हम लोग कोई अप ट्रेंड मार्केट में देखेंगे, ठीक है। जब तक तिरपन हज़ार अगर गैप अप करके ब्रेक करता है तो एक घंटे की सस्टेनेबिलिटी चाहिए। अब पंद्रह मिनट की क्लोजिंग या पांच मिनट की क्लोजिंग से काम नहीं चलेगा। अब क्या चाहिए, बाजार एक घंटा रुकना चाहिए। कारण आज की क्लोजिंग नेगेटिव है, प्राइस की ओपनिंग अगर पॉजिटिव हो जाएगी तो ट्रैपिंग की संभावना बढ़ जाती।
जैसे कल की closing पॉजिटिव थी तो बाजार की ओपनिंग कैसी होगी? नेगेटिव। तो जिन लोगों ने इंट्राडे में शॉर्ट किया मॉर्निंग में सारे ट्रैप हो गए कि नहीं हो गए? इसी तरीके से आज की closing नेगेटिव है तो जब तक प्राइस तिरपन हज़ार के ऊपर एक घंटे सस्टेन नहीं करेगा और उस एक घंटे की कैंडल के हाई ब्रेक नहीं करेगा तब तक आप लॉन्ग की पोजीशन एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। ठीक है, इसी तरीके से डाउन साइड। अब closing नेगेटिव है तो पांच मिनट का भी कैंडल अगर बावन सात सौ के नीचे गैप अप करने के बाद क्लोज करेगा ना तो इंट्राडे में आप शॉर्ट्स की पोजीशन बनाने लगेंगे और डे हाई आपका एसएल एरिया होगा। कल का डे हाई जो भी ओपन होगा वो रख सकते हैं, अगर प्राइस थोड़ा बहुत यहीं पर खुल के गिरने लगता है तो ये आज का डे हाई भी आपका अच्छा खासा स्टॉप लॉस हो सकता है और आपके बड़े टारगेट्स हो सकते हैं। बावन चार सौ ब्रेक होने के बाद आपको एक मोमेंटम मिलेगा जो कि प्राइस को बावन हज़ार सौ, बावन हज़ार तक लेकर आएगा। जब बावन हज़ार ब्रेक होगा तो अगला मोमेंटम बाजार को इक्यावन सात सौ, इक्यावन छह सौ तक लेकर आएगा। ठीक है, अगर बड़ी गिरावट होती है तो ये सारे लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या क्या? बावन चार सौ, उसके बाद बावन हज़ार और उसके बाद इक्यावन छह सौ से लेकर सात सौ की रेंज। अगर बाजार इक्यावन छह सौ या सात सौ पर नहीं रुका तो एक बड़ी गिरावट की शुरुआत होगी। फिर बाजार में कितना बड़ा भी करेक्शन आप देख सकते हैं। क्यों? पिछले तीन स्विंग हाई अगर ब्रेक हो जाते हैं तो प्राइस का अल्टीमेट ट्रेंड चेंज हो जाता है। अगर लास्ट, जैसे कि प्राइस गिर रहा है तो लास्ट तीन स्विंग हाई किसी प्राइस के एक दो तीन आप ब्रेक कर दीजिए, प्राइस को यहाँ से ले जाइए इस हाई के ऊपर, तो प्राइस का अल्टीमेट ट्रेंड चेंज हो जाएगा और बहुत वाइल्ड मोमेंटम होगा। इसी तरीके से अगर किसी प्राइस के आप लास्ट तीन स्विंग लो ब्रेक कर दीजिए, एक दो तीन, तो प्राइस का जो डाउनफॉल मोमेंटम होगा वो बहुत शार्प हो जाएगा, एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी। जब पिछले तीन खरीदार प्राइस को नहीं रोक पा रहे हैं गिरने से तो फिर कौन रोकेगा सर? पैनिक क्रिएशन हो जाता है, तो बड़ी गिरावट की संभावना बढ़ जाती है। ठीक है, तो आज का डे लो गिरावट के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। अच्छा, ऐसे प्राइस में एक पॉइंट पर हम लोग और काम करते हैं, क्या वो पॉइंट है? हाई वेटेज शेयर्स। जैसे अगर बैंक निफ्टी में अगर कोई गिरावट होनी है तो प्राइस में हमको देखना होता है क्या H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक भी किसी ऐसे लेवल को ट्रेड कर रहे हैं जहां पर वो किसी सेलर, सेलर एरिया में पहुंच गए हों या बिकवाली की संभावना हो। तो कल का सेशन दो तरीके से ट्रेड हो सकता है, या तो गिरावट की संभावना होगी या कंसोलिडेशन होगा। अगर एक घंटे प्राइस तिरपन हज़ार के ऊपर ट्रेड कर रहा होगा, उसके बाद वो हाई ब्रेक होंगे तो अप ट्रेंड होगा। तीनों सिनेरियोज हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। अब जरा एच डी एफ सी के प्राइस को अगर देख लिया जाए और आई सी आई सी आई के प्राइस को देख लिया जाए तो हमारा जो व्यू है वो बहुत क्लियर हो जाएगा। एक बार देखिए, एच डी एफ सी का प्राइस एक्शन ये रहा, एक बड़ी गिरावट के साथ हम लोग क्लोज किए। जितना निफ्टी गिरावट के साथ क्लोज किया ना बैंक निफ्टी, उससे ज़्यादा down negative closing bank Nifty की है, एच डी एफ सी बैंक की है। अब एच डी एफ सी बैंक का अगर आप डेली टाइम फ्रेम देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि हम लोग अपने प्रीवियस स्विंग हाई के पास पहुंच गए, निचले स्तर से खरीदारी उठाकर एक बड़े सेलर एरिया के पास पहुंच गए हैं। अब बैंक निफ्टी में कभी कोई बड़ा मोमेंटम आएगा जब H D F C bank 1718 के ऊपर ट्रेड करेगा। जब तक H D F C bank 1718 के लेवल को ब्रेक ना कर दे, तब तक कोई भी लॉन्ग की पोजीशन आप एग्जीक्यूट नहीं करेंगे इंडेक्स में, ठीक है, क्योंकि हम लोग एक रेजिस्टेंस एरिया के पास H D F C bank को ट्रेड करा रहे हैं। जब तक H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक में कोई मेजर ब्रेकआउट नहीं होते, तब तक लॉन्ग की कोई संभावना नहीं होती, बैंक निफ्टी कोई बड़ा मोमेंटम नहीं दे सकता, एस बी आई को भी इसके साथ आप रख सकते हैं, ठीक है। चलिए, सारे पॉइंट लगभग लगभग क्लियर होंगे। अगर पूरे सेशन में कोई भी डाउट रह गया तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम और व्हाट्सएप कम्युनिटी का लिंक है, उसको आप ज्वाइन करके हमसे जुड़ सकते हैं। शुभ रात्रि, धन्यवाद।